चलिए आज बनाते बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी सा ब्रेकफास्ट जो कि सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बनाना भी काफ़ी आसान है, बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। तो इसके लिए हमें ना एक कप के करीब यानी एक कप से थोड़ा सा कम चूड़ा यानी पोहा ले लेना है और इसे पहले पानी से अच्छी तरीके से धोकर अलग कर देना है और इसे साइड में रख देना है। और अब हम एक बोल में डालेंगे वन बाई हाफ कप के करीब सूजी और वन बाई थर्ड कप के करीब दही और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ना सूजी अच्छी तरीके से फूल जाए। और अब हम पाँच मिनट बाद क्या करेंगे, हमने जो पोहा को भिगोने के लिए रखा था ना वो डाल देंगे और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को ना अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। बस हमें ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत भी नहीं है। और मिक्स करने के बाद ये हल्का सा डो जैसा तैयार हो जाएगा और हल्का सा चिपचिपा होता है तो आप हाथों को तेल से ग्रीस कर लीजिएगा। और अब हम इसका थोड़ा सा पोर्शन लेके इसे स्मूथ करेंगे और हल्का सा फ्लैट कर देंगे। तो अब मैंने यहाँ पे ऑडी का इको बेक ले लिया है। अब हम इसे ना कोई भी जो जाली वाला बर्तन होगा उसमें डाल देंगे और सभी तैयार किए हुए गोला को ढाल देंगे और इसे स्टीम कर लेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है स्टीम होने में, चार से पाँच मिनट में बहुत ही अच्छी तरीके से स्टीम हो जाते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसे अलग कर देंगे और कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम क्या करेंगे, पैन में डाल देंगे दो बड़ी चम्मच के करीब तेल, one by half table spoon के करीब तिल, one by half table spoon के करीब राई, one by fourth table spoon के करीब हींग, दो हरी मिर्च और करी पत्ता डाल देंगे और इसे थोड़े देर तक सौटे कर लेंगे। और इसके बाद हमने जो स्टीम करके रखा था वो डाल देंगे। फिर डालेंगे one by half table spoon के करीब oregano, one by half table spoon के करीब चिली फ्लेक्स और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। और इन सभी चीज़ों को ना अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक सौटे कर लेना है। और इसके बाद हम इसे अपने मनपसंद की कोई भी चटनी के साथ सर्व कर लेंगे। तो बस अब ये तैयार है, ट्राई ज़रूर से करना। चलो बाय।